आज के वीडियो में morphology of housefly के बारे में जानेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले घरेलू मक्खी का वर्गीकरण समझ लेते हैं, अर्थात क्लासिफिकेशन ऑफ housefly के बारे में जान लेते हैं। तो phylum Arthropoda, class Insecta, order Diptera, family Muscidae, genus Musca और स्पेसीज डोमेस्टिका। तो घरेलू मक्खी अथवा housefly का जंतु वैज्ञानिक नाम मुस्का डोमेस्टिका होता है। इसका जंतु वैज्ञानिक नाम क्या होगा? मुस्का डोमेस्टिका है। यदि housefly के स्ट्रक्चर को देखा जाए तो इसके सिर पर दो संयुक्त नेत्र होते हैं। जो इसका सिर है, देखिए इस सिर पर दो संयुक्त नेत्र होते हैं, मतलब घरेलू मक्खी के कंपाउंड आई पाई जाती हैं। कंपाउंड आई, संयुक्त नेत्र यानी कंपाउंड आई मिलती हैं। और housefly के दोनों आंखों में चार चार हजार छोटी छोटी आंखें पाई जाती हैं, क्योंकि housefly में कंपाउंड आई पाई जाती हैं, अर्थात इसकी आंखों में हजारों छोटी छोटी आंखें होती हैं जो सभी मिलकर के एक संयुक्त आंख बनाते हैं। इसीलिए कहा गया है कि housefly की आंख में चार हजार नेत्रांशक पाए जाते हैं। नेत्रांशक क्या है? छोटी छोटी आंखों के रूप में होते हैं। और housefly का शरीर सिर, वक्ष व उदर में बटा होता है, यानी जो housefly है ये हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में बटी होती है, तीन भाग के रूप में मुख्य रूप से बटी होती है। इसका जो थोरेक्स भाग है, थोरेक्स को भी तीन भागों में बांटा गया है। ये पहले वाला भाग प्रोथोरेक्स कहलाता है, जो पहले है। ठीक इसके पीछे वाला भाग, मतलब जो बीच का भाग है, बीच वाले भाग को मीसोथोरेक्स कहते हैं। और ये जो अंतिम भाग है या पिछला भाग है, इसे मेटाथोरेक्स कहा जाता है। इसके मुख में प्रीस्टोमियल दांत पाए जाते हैं। जो इसका मुख होता है, मुख में प्रीस्टोमियल टीथ पाए जाते हैं। और housefly अथवा घरेलू मक्खी में मुखांग स्पंजी टाइप होता है। जो मुखांग होते हैं ये स्पंजी टाइप होते हैं। और इसके सिर में आगे की ओर दो स्मॉल एंटेनी पाए जाते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। आगे की तरफ दो छोटे छोटे से एंटेनी पाए जाते हैं। housefly के थोरेक्स अथवा वक्ष भाग में तीन जोड़ी टांगे होती हैं, तीन जोड़ी। ये जो सबसे पहले हैं ये पहली वाली जोड़ी की टांगे हैं, ये जो बीच में हैं बीच वाली दूसरी जोड़ी की टांगे अथवा लेग्स हैं, और सबसे पीछे की तरफ तीसरी जोड़ी के लेग्स होते हैं अथवा टांगे पाई जाती हैं। इस प्रकार से कुल छह टांगे पाई जाती हैं।
नर के अंतिम खंड में एक जोड़ी आलिंगक अथवा क्लैस्पर्स पाए जाते हैं। जो नर का अंतिम खंड होता है उसमें एक जोड़ी आलिंगक अथवा क्लैस्पर्स होते हैं और मादा में अंड निक्षेपक अथवा ओविपॉजिटर भी पाई जाती है। और आपको बता दें कि हाउस फ्लाई में मैंडिबल्स नहीं पाए जाते हैं, इसमें मैंडिबल्स नहीं होते हैं। कि नर व मादा मक्खियां पृथक होती हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि जो मक्खी है, घरेलू मक्खी, ये एक लिंगी जंतु होती है। इसीलिए कहा गया कि नर व मादा मक्खियां अलग अलग होती हैं, पृथक होती हैं और इनका जनन काल मार्च, अप्रैल और अक्टूबर तक होता है। यानी मार्च अप्रैल से लेकर के अक्टूबर तक इनका जनन काल होता है या रिप्रोडक्टिव पीरियड होता है। और एक मादा मक्खी एक समय में लगभग 100 से 160 तक अंडे देती है। जो फीमेल housefly होती है वो एक समय में 100 से 160 तक एग्स देती है। और हैचिंग जो होती है, अंडजोत्पत्ति जो होती है, ये 8 से 24 घंटे के बाद होती है। अंडे से निकला जो लार्वा होता है उसे मैगोट कहा जाता है। मैगोट, अंडे से जो लार्वा निकलता है उसको क्या कहते हैं? मैगोट कहते हैं। पॉइंट बी नोटेड। इसमें 13 खंड होते हैं। पहला खंड विकसित होता है और स्यूडोसिफेलान कहलाता है। जो पहला खंड होता है वो विकसित होता है, स्यूडोसिफेलान कहलाता है। 3 वक्षीय एवं 9 उदर खंड पाए जाते हैं। लार्वा तरल भोजन ग्रहण करता है। जो लार्वा होता है वो तरल भोजन ग्रहण करता है और ट्रैकिया के द्वारा श्वसन करता है। ट्रैकिया तथा सूखयुक्त गद्दियों की सहायता से चलता है। सूखयुक्त गद्दियां पाई जाती हैं और उन्हीं की सहायता से चलन करता है, गमन करता है। घरेलू मक्खी का लार्वा कुछ समय के बाद प्यूपा बन जाता है। थोड़े समय के बाद में प्यूपा बन जाता है या प्यूपा के रूप में बदल जाता है, जो प्यूपेरियम में बंद रहता है। जो प्यूपा होता है किसमें बंद रहता है? प्यूपेरियम के अंदर बंद रहता है। अनुकूल परिस्थितियों में 4 से 5 दिन में प्यूपा वयस्क में बदल जाता है। और जब अनुकूल परिस्थितियां आती हैं उन परिस्थितियों में 4 से 5 दिन के अंदर जो प्यूपा होता है वो वयस्क में बदल जाता है। मक्खी प्यूपेरियम को टिलिनम की सहायता से तोड़कर बाहर निकलती है। ये टिलिनम क्या है? तो सिर पर एक थैलीनुमा रचना होती है, उसे ही टिलिनम कहा जाता है। नई निकली मक्खी को पूर्ण कीट या इमेगो कहा जाता है, इमेगो। और मक्खी में कायांतरण पूर्ण या हाइलोमेटाबोली होता है। जो कायांतरण होता है वो पूर्ण कायांतरण पाया जाता है या हाइलोमेटाबोली पाया जाता है। मक्खी की प्राकृतिक वास, स्वभाव आदि की बात की जाए तो मक्खी दिन के समय निकलती है, दिन में यानी दिनचर होती है, और रात में यह रस्सियों पर, तारों, खूंटियों, कपड़ों, दीवारों आदि पर बैठी विश्राम किया करती है। आप लोगों ने देखा भी होगा। दिन में यह कभी तो मानव मल, कभी कूड़े करकट, थूक, कफ, गोबर, सड़ी गली सब्जियों आदि गंदगी वस्तुओं पर बैठ बैठकर इन्हें स्पंज की तरह सोखती रहती है, खाती रहती है कह लीजिए। और कभी हमारी भोजन पर, फर्नीचर, पुस्तकों, कपड़ों आदि वस्तुओं पर या फिर हमारे शरीर के घावों पर आदि पर कुछ क्षण भी विश्राम करती है, आकर बैठ जाती है और अपने मुख उपांगों, पादों, पंखों आदि को साफ करती रहती है और मल त्याग भी करती रहती है। और आपको बता दें कि मनुष्य में हैजा यानी कॉलरा, मियादी बुखार यानी टाइफाइड, क्षय रोग यानी ट्यूबरकुलोसिस, आमातिसार यानी डिसेंट्री, प्रमेह यानी गोनोरिया, संग्रहणी यानी डायरिया, कोढ़ यानी लेप्रोसी आदि घातक संक्रामक रोगों को मक्खी ही फैलाती है। इन सभी रोगों को मक्खी ही फैलाती है और मक्खी काफी दूर तक तेज उड़ सकती है। मादा मक्खी गीले गोबर, मल, लीद, सड़ी गली सब्जियों आदि में अंडे देती है। जो मादा मक्खी होती है वो कहाँ कहाँ पर अंडे देती है? गोबर, मल पर, लीद पर, सड़ी गली सब्जियों पर आदि पर अंडे देती है, एग्स देती है और इन्हीं में इसके डिंभक या लार्वा बनते हैं, यानी उन्हीं स्थानों पर इसके डिंभक या लार्वा का निर्माण होता है।
अब यदि कोई पूछे कि कंपाउंड आई क्या होती है, तो कंपाउंड आई बहुत से विजुअल एलिमेंट्स की बनी होती है, कई सारे दृष्टि एककों की बनी होती है या विजुअल एलिमेंट्स की बनी होती है और उन्हें ही नेत्रांशक अथवा ओमेटीडिया कहा जाता है। और हर एक नेत्रांशक अथवा ओमेटीडिया स्वतंत्र रूप से एक पूर्ण प्रतिबिंब बनाता है, यानी जितने भी नेत्रांशक होते हैं वह सभी स्वतंत्र रूप से एक पूर्ण प्रतिबिंब का निर्माण करते हैं या पूर्ण प्रतिबिंब बनाते हैं। तो आशा है आप सभी लोगों को morphology of housefly अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। समझ में आ गया हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।